आजकल फाइल शेयर करने के लिए ऑनलाइन तरीका सबसे कारगर माना जाता है। ऐसे में वी ट्रांसफर फाइल शेयर करने के लिए सबसे लोकप्रिय वेबसाइट में से एक है। ये नीदरलैंड की कंपनी है। पूरी दुनिया में इसके करीब पाँच करोड़ यूजर्स हैं। इस पर हर महीने करोड़ों फाइलें ट्रांसफ़र होती हैं। लॉकडाउन के चलते घर बैठे काम करने वाले लोगों के लिए ये साइट काफ़ी उपयोगी थी। वी ट्रांसफ़र का इस्तेमाल करना काफ़ी आसान था। इसे यूज़ करने के लिए अकाउंट बनाने की ज़रूरत नहीं है। इस पर एक बार में कोई भी व्यक्ति दो जीबी तक की फ़ाइल भेज सकता है। फाइल मंगाने वाले को मेल पर फाइलों को लिंक मिलता है और पैसे देकर इस वेबसाइट के ज़रिए दो जीबी से बड़ी फाइल भी भेजी जा सकती है। लॉकडाउन के इस दौर में ये ट्रांसफ़र टूल लोगों का सहारा बना हुआ था, लेकिन अब इस एप्लीकेशन को लेकर एक बुरी खबर सामने आ रही है। इस एप्लीकेशन को बंद कर दिया गया है गवर्नमेंट की तरफ से। इस एप्लीकेशन को बैन करने के लिए दूरसंचार विभाग ने एक ऑर्डर जारी किया है। इस ऑर्डर को जारी करते हुए जो रीज़न दिया गया है वो ये है कि नेशनल और पब्लिक इंटरेस्ट, यानी कि इस साइट को लोगों की सुरक्षा के चलते बंद किया गया है। कंपनी ने अपनी साइट पर लिखा है कि भारत में एप्लीकेशन काम नहीं कर रही है क्योंकि शायद इसे ब्लॉक किया गया है और इसे ब्लॉक क्यों किया गया है इसकी वजह जानने की कोशिश की जा रही है। वहीं कुछ यूजर्स ने भी इस साइट के ना चलने की शिकायत की है। ये पहली बार नहीं है जब देश में किसी फाइल ट्रांसफ़र साइट को बैन किया गया हो। इसके पहले भी शक के आधार पर कई साइटों को बैन किया जा चुका है और इस बार भी वी ट्रांसफ़र के साथ ऐसा ही हुआ है। अब आगे इस पर भारत सरकार क्या निर्णय लेती है, ये आगे कोई ऑर्डर आने पर ही पता चलेगा।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.